Hi friend, welcome to my YouTube channel. Friend, आज के video में Digestion से रिलेटेड बीमारी की medicine Rabalkem-LS capsule के विषय पर डिस्कशन करने वाले हैं। इस कैप्सूल को कौन सी कंपनी बनाती है, इस कैप्सूल में कौन से कंटेंट्स मिले हुए होते हैं, इस कैप्सूल के क्या उपयोग होते हैं, इस कैप्सूल के क्या डोज होते हैं, इस कैप्सूल के क्या side effects होते हैं आदि विषयों पर आज की video में डिस्कशन करने वाले हैं। फ्रेंड, यदि आप मेरे चैनल पर नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें आने वाली knowledge की Best video देखने के लिए। इस कैप्सूल को कंपनी 10 कैप्सूल की स्ट्रिप में बनाती है। 10 कैप्सूल का मूल्य 203 रुपये होता है। इस कैप्सूल को Shri Ram health care private limited company बनाती है, जो कि एक अच्छी कंपनी होती है। और इस कैप्सूल की marketing Alkem laboratories company करती है, जो कि एक स्टैंडर्ड कंपनी होती है। इस कैप्सूल में निम्न contains मिले हुए होते हैं, जिसमें पहला contains है enteric coated rabeprazole sodium stand sustained release sustained release. दूसरा contains है levosulpiride. फ्रेंड, मेनली ये दो ही contains से मिलकर बना Best Digestion के लिए कैप्सूल होता है। ये कैप्सूल generic कैप्सूल होता है, जो डॉक्टर की सलाह पर उपयोग किया जाता है। इस कैप्सूल के क्या उपयोग होते हैं या कौन सी बीमारी के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है? सीने की जलन के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। सीने की जलन को कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। उल्टी, उल्टी को कम करने के लिए या उल्टी को बंद करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। मितली को कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। मधुमेह के रोगियों के लिए भी इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। अवसाद अर्थात पागलपन की बीमारी को के treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। एसिडिटी अर्थात खट्टी डकारें आना, इस प्रकार के लक्षण आते हैं तो उसके treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। आंतों के अल्सर के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। पेट के अल्सर के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। पेट में गैस को कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। गर्ड बीमारी के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। Irritable bowel syndrome बीमारी के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। Gastro Esophageal Reflex disease के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है।
भोजन नाल में एसिड आना एक बीमारी होती है, उसको एसिड को कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। Abdominal reflex disease अर्थात पेट में एसिड ज़्यादा बनता है तो उसको कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। Peptic ulcer के treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। डाइजेशन संबंधित विकारों को कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। मानसिक विकारों के treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। अपच मतलब भोजन पचाने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। आंतों की रुकावट को दूर करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। सिजोफेनिया बीमारी होती है, उसके treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। जी घबराना बीमारी के treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। मतिभ्रम बीमारी के treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। चक्कर यदि आता है तो चक्कर को कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। Depression बीमारी के treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। पेट में दर्द को कम करने के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। बदहजम, अजीर्ण जैसे लक्षण आते हैं तो उसके treatment के लिए इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड, ये capsule proton pump inhibitor plus prokinetic contents से मिलकर बना Best कैप्सूल होता है। फ्रेंड, इस प्रकार के इस कैप्सूल के Best उपयोग होते हैं। इस कैप्सूल के क्या डोज होते हैं? इस कैप्सूल को अपने डॉक्टर की सलाह पर दिन में एक बार खाली पेट उपयोग किया जाता है। इस प्रकार के इस कैप्सूल के डोज होते हैं। इस कैप्सूल के कुछ साइड इफेक्ट देखे गए हैं। सिर दर्द होना साइड इफेक्ट है, थकान रहना साइड इफेक्ट है, स्तनों में दूध की वृद्धि होना साइड इफेक्ट है, कामेच्छा में कमी साइड इफेक्ट है, बुखार आना साइड इफेक्ट है, पल्पिटेशन हार्ट में पल्पिटेशन होना साइड इफेक्ट है, ज़्यादा पसीना आना साइड इफेक्ट है, मुंह का सूखना साइड इफेक्ट है, पेट दर्द साइड इफेक्ट है, संक्रमण साइड इफेक्ट है, चक्कर आना साइड इफेक्ट है, पेट में ऐंठन साइड इफेक्ट। फ्रेंड, यदि इस प्रकार के साइड इफेक्ट दिखाई दे तो आप अपने डॉक्टर से मिले ताकि उसका treatment हो सके। इस कैप्सूल के कुछ इंटरेक्शन है, कुछ दवाओं के साथ इस कैप्सूल का उपयोग करने से रिएक्शन होता है, उपयोग नहीं करना चाहिए। ट्रामाडोल medicine के साथ इस कैप्सूल का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। बेटोप्राजोल, पेंटाप्राजोल medicine के साथ रेबेलकेम कैप्सूल का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। जेलोसिल medicine के साथ रेबेलकेम कैप्सूल का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड medicine के साथ रेबेलकेम कैप्सूल का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। कैफीन medicine के साथ रेबेलकेम कैप्सूल का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। पैरासिटामोल medicine के साथ रेबेलकेम कैप्सूल का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है।
एम्लोडिपिन medicine के साथ रेबेल केम कैप्सूल का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती। वाल वारसाल्टन medicine के साथ रेबेल केम कैप्सूल का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती। फ्रेंड, इस प्रकार के इंटरेक्शन हो सकते हैं। इस कैप्सूल की कुछ सावधानी है। यदि मेनिया की बीमारी है तो उस स्थिति में इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। पेट में रक्त स्राव है तो इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। हृदय रोग है तो इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। दमा की बीमारी है तो इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। दस्त की बीमारी है तो इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। लीवर की बीमारी है तो इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी है तो इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। इस प्रकार की कुछ सावधानी होती है। फ्रेंड, यदि इस दौरान आपके कोई कमेंट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें। आज की video को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद।